Hi everyone, this is Timsy, welcome to my channel. तो आज हम स्टार्ट करेंगे geography के chapter1 के साथ class 9 का, जो कि है india size and location. Basically हम इस चैप्टर में जानेंगे india के Size के बारे में, india की location के बारे में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपने चैप्टर के साथ। पहले हम जान लेते हैं कि इसमें हम क्या-क्या टॉपिक कवर करेंगे। तो सबसे पहले मैं आपको एक बेसिक इंट्रोडक्शन दूंगी ग्लोब के बारे में। सेकेंड, हम जानेंगे india की location के बारे में कि india कहाँ लाई करता है। थर्ड, हम जानेंगे india के ओवरऑल Size के बारे में। जो लास्ट सेकंड टॉपिक होगा हमारा वो होगा India and the world. World wide हम india को जानेंगे और देखेंगे कि india वर्ल्ड वाइड कैसे ट्रेड करता है। जो लास्ट टॉपिक होगा हमारा वो होगा इंडियाज नेबर। बेसिकली हम इसमें जानेंगे कि india की नेबरिंग कंट्रीज कौन-कौन सी हैं, india किन-किन कंट्रीज के साथ अपना बॉर्डर शेयर करता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपने टॉपिक के साथ। पहले हम जान लेते हैं ग्लोब के बारे में। तो आप ये जो हॉरिजॉन्टल लाइन देख रहे हैं इसे हम बोलते हैं latitude. वहीं अगर हम बात करें वर्टिकल लाइन जो कि ये है, इनको हम बोलते हैं Longitude. इसमें कंफ्यूज नहीं होइएगा, Longitude मतलब लॉन्ग और लॉन्ग मतलब वर्टिकल। लॉन्ग हम ऐसे याद रखते हैं ना, तो इसलिए वर्टिकल, ठीक है। वहीं ये जो बीच से लाइन पास हो रही है इसे हम बोलते हैं Equator. ये बेसिकली हमारे ग्लोब को दो पार्ट में डिवाइड करती है और ये पास होती है 0 डिग्री से। जो ऊपर वाला पार्ट है इसे हम बोलते हैं नॉर्दर्न हेमिस्फीयर और नीचे वाले पॉइंट को बोलते हैं हम सदर्न हेमिस्फीयर। वहीं जो वर्टिकल लाइन 0 डिग्री से पास होती है इसे हम बोलते हैं Prime Meridian. अगेन ये हमारे ओवरऑल ग्लोब को दो पार्ट में डिवाइड करती है। जो राइट वाला पार्ट हो गया उसे हम बोलेंगे वेस्टर्न हेमिस्फीयर और जो लेफ्ट वाला पार्ट हो गया इसे हम बोलेंगे ईस्टर्न हेमिस्फीयर। डायरेक्शन के साथ आप याद रख सकते हैं, जो ऊपर वाला हो गया नॉर्दर्न, नीचे वाला हो गया southern, right is western and जो लेफ्ट वाला हो गया इज ईस्टर्न। वहीं हम बात करें Tropic of Cancer की, तो Tropic of Cancer वो लाइन है जो Equator से ऊपर की तरफ मतलब नदर्न की तरफ 23.5 डिग्री से पास होती है। बेसिक यहाँ कहीं से ये पास हो रही होगी। वहीं अगर हम बात करें Tropic of Capricorn की, तो ये Equator से नीचे की तरफ मतलब सदर्न की तरफ 23.5 डिग्री, सेम वही डिग्री का डिफरेंस रहेगा और ये वो कहलाएगा हमारा Tropic of Capricorn. तो ये तो बात होगी हमारे ओवरऑल ग्लोब की। अगर आप देखें तो india हमारा यहाँ लाई करता है जो कि पूरा पड़ता है नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में। देखिए ये रहा Equator हमारा और इसके ऊपर रहा हमारा india, मतलब पूरा जो लाई करेगा वो नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में करेगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं पहले टॉपिक के साथ। पहले टॉपिक की पहली लाइन हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं जो कि है India lying entirely in the northern hemisphere. I hope आपको ये बात क्लियर हो गई होगी। तो वहीं अगर हम बात करें india की लैंड एक्सटेंट की, बेसिकली india की जो ज़मीन है वो कहाँ से कहाँ तक एक्सटेंड होती है, कहाँ से कहाँ तक लाई करती है, वो जान लेते हैं। तो इसके लिए हम मैप पे थोड़ा सा जूम करते हैं और देखते हैं।
ये देखिए जो india का नॉर्थ मोस्ट पॉइंट है, बेसिकली जो सबसे ऊपर की तरफ पॉइंट है वो स्टार्ट होता है 37 डिग्री 6 मिनट नॉर्थ से, और जिसका साउथ मोस्ट पॉइंट है वो लाई करता है 8 डिग्री 4 मिनट्स पर। वहीं अगर हम बात करें राइट मोस्ट पॉइंट की, जो कि है 68 डिग्री 7 मिनट, अगेन हम देख चुके हैं ये नॉर्थ क्यों बोला जा रहा है और ईस्ट क्यों बोला जा रहा है। तो ये कहलाएगा हमारा 68 डिग्री 7 मिनट ईस्ट से स्टार्ट होता है और खत्म होता है हमारा 97 डिग्री 25 मिनट पर। तो ये देखिए आप जो बीच से लाइन पास हो रही है ये है हमारी Tropic of Cancer, जो कि india को दो इक्वल पार्ट में डिवाइड करती है। तो वहीं अगर हम बात करें india के आइलैंड के बारे में, india के पास दो आइलैंड हैं, एक हो गया अंडमान एंड निकोबार आइलैंड, दूसरा हो गया लक्षद्वीप आइलैंड। जो अंडमान एंड निकोबार आइलैंड है ये लाई करता है बे ऑफ बंगाल में और साउथ ईस्ट में। वहीं अगर हम लक्षद्वीप आइलैंड की बात करें, ये लाई करता है अरेबियन सी में और साउथ वेस्ट में। साउथ ईस्ट क्यों? क्योंकि देखिए ऊपर का हिस्सा जो हमारा हो गया वो नॉर्थ हो गया, नीचे का हो गया हमारा साउथ। तो वहीं अगर हम बात करें लेफ्ट तरफ की तो ये हो गया वेस्ट और राइट तरफ हो गया हमारा ईस्ट। तो राइट तरफ में हमारा अंडमान एंड निकोबार है, इसलिए हम बोलेंगे इसे साउथ ईस्ट। वहीं अगर हम बात करें लक्षद्वीप आइलैंड की, जो कि लाई करता है अरेबियन सी में, इसको हम बोलेंगे साउथ वेस्ट। ये तो चलिए बात हो गई हमारे आइलैंड्स की। पर अगर हम बात करें southern most point of Indian Union, जो कि हुआ करता था इंदिरा पॉइंट, पर अब वो नहीं है। 2004 की सुनामी में वो सबमर्ज हो गया अंडर द सी वाटर। तो चलिए इस वीडियो के लिए इतना ही काफ़ी है, मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में, तब हम डिस्कस करेंगे india की Size के बारे में। तब तक के लिए बाय बाय।